और आज के इस वीडियो में we will discuss TYBAF subject is indirect taxes semester 5 December 2022 के अंदर पूछा गया था question, question number 4C, calculation of value of taxable supply and GST payable. 8 mark के लिए पूछा गया था। GST payable for 8 marks, it was asked TYBAF indirect taxes semester 5 December 2022 question number 4C, calculation of value of taxable supply and GST payable for 8 marks. Question था कि Illness Wellness Center provide the following information, compute his value of taxable service goods and services, also calculate GST at the rate of 18%. All amount are exclusive. ये वर्ड ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि एक्सक्लूसिव दिया है तो आपको डायरेक्ट अमाउंट लिखना है, इंक्लूसिव होता तो आपको GST माइनस करनी पड़ती। ओके, तो अब इस क्वेश्चन में हम लोग को देखना है कि वैल्यू ऑफ टैक्सेबल सप्लाई लिखनी है, तो पार्टी कौन है वो ध्यान में रखना है। तो it is a L N wellness centre, मतलब ये मेडिकल से रिलेटेड है, हेल्थ केयर से रिलेटेड है। पहले पूरा क्वेश्चन देख लेते हैं। आगे कुछ इन्फॉर्मेशन दिया है, देखो 1 2 3 4 6 आइटम दिए हैं और सबका अमाउंट दिया है। आपको ये बताना है कि इसमें कौन-कौन से के ऊपर टैक्स लगेगा और किसके ऊपर टैक्स नहीं लगेगा, और फिर अगर टैक्स लगेगा तो 18% के हिसाब से उसके ऊपर GST कितनी आएगी। तो याद रखना जब ऐसे पॉइंट वाइज क्वेश्चन रहते हैं तो मार्क्स देख लेने का, मार्क्स कितने हैं यहाँ पे 8 मार्क्स है और ये देखो 6 पॉइंट है, इसका मतलब एक एक मार्क हर एक के पॉइंट के ऊपर है। और देखो GST दिया 18%, तो इसके अंदर पता है ना सी GST H GST निकलता है, तो 2 मार्क उसके लिए, तो 8 मार्क हो गया। तो अब इसको सॉल्व कैसे करना है और इसको याद कैसे रखना है, तो सबसे ईजी है। सबसे पहले हम लोग क्या कर लेंगे, इसका फॉर्मेट ड्रॉ कर लेंगे। फॉर्मेट में सबसे पहले लिखना है वेलनेस, एल एन वेलनेस। फिर आपको क्या निकालना है वो क्वेश्चन में ही दिया था, देखो टैक्सेबल गुड्स एंड सर्विस निकालनी और आपको कैलकुलेट GST निकालनी है, तो यही लिखना है GST Payable. यहाँ पे आपका सीरियल नंबर, पर्टिकुलर अमाउंट करके लिख लेना है और कितने पॉइंट है आपको पता है, 6 पॉइंट है, 6 के 6 पॉइंट में डिट्टो यहाँ पे लिखूंगा। आपको भी एग्जाम में डिट्टो लिखना है। याद रखना जब भी ये पॉइंट वाइज में आएगा ना तो आपको पहले इनको लिख लेना है, फिर डिसाइड करना है कि ये अमाउंट आएगा कि नहीं आएगा। और अगर कुछ नहीं समझा तो सब के सब अमाउंट को ऐसे ही कॉपी करके आ जाना, ठीक है। जब कुछ नहीं समझे तब, हाँ अब समझना है तो समझ के लेंगे हम लोग। तो ये क्या है, हेल्थ केयर से रिलेटेड है, ठीक है। ये एग्जेम्पशन में आ जाता है कि एग्जेम्पशन में हेल्थ केयर करके टॉपिक है जिसका मैंने अलग से भी वीडियो बनाया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाके आप इसको पूरा रिवाइज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे भी मैं रिवीजन करूँगा, एक छोटा सा रिकैप ले लेंगे कि हेल्थ केयर सर्विस में कौन सी चीज़ें टैक्सेबल होती है तो कौन सी नॉट टैक्सेबल होती है। तो मैं आपको बता दूँ, हेल्थ केयर में मेडिकल आता है, हॉस्पिटल आते हैं, डिस्पेंसरी आती है, सर्विस ऑफ डॉक्टर्स आती है, नर्सेज आते हैं, फिजियोथेरेपिस्ट आते हैं, सब आते हैं, जितने कंपाउंडर्स आते हैं सब, इन सब का सर्विस नॉट टैक्सेबल होगा। तो मेडिकल से रिलेटेड जितनी भी सर्विस हो, जितने भी सर्विस आप सप्लाई कर रहे हो, सबका सब नॉट टैक्सेबल है। लेकिन it is for general public, याद रखना जनरल पब्लिक के लिए होना चाहिए तो not taxable. If it is premium deluxe हो गया तो टैक्सेबल हो जाएगा। एग्जाम्पल देता हूँ, आपने कोई हॉस्पिटल में गए, वहाँ पे आपने ट्रीटमेंट लिया, normal treatment, not taxable, doctor ने भी सर्विस दिया, आपने भी सर्विस लिया, नॉट टैक्सेबल। लेकिन आप वहाँ पे प्रीमियम, समझो आप हॉस्पिटल में हॉस्पिटलाइज हो गए, भर्ती हो गए, तो नॉर्मल जनरल वार्ड में गए तो नॉट टैक्सेबल। लेकिन वहाँ पे एक डिलेक्स रूम होता है, एक सेपरेट रूम, वहाँ पे टीवी भी होगी, एसी भी होगी, सब होगा, मतलब फैसिलिटी के साथ, तो वो टैक्सेबल होगा। It is like a train, train में आप ट्रेवल कर ले, कर रहे हो, स्लीपर में जाओगे तो नो जीएसटी, लेकिन एसी में बैठ गए तो जीएसटी लग जाएगा। तो सेम वे में मेडिकल में भी आपको याद रखना है, तो इस तरीके से याद रखना है। तो इन शॉर्ट एक लाइन में अगर पूरा एक्सप्लेनेशन दूँ तो हेल्थ केयर का कोई भी सर्विस है it is not taxable, health care का कोई भी service it is not taxable, लेकिन if it is for premium, if it is for premium services तो इट इज टैक्सेबल। आ रही बात समझ में? General public, premium sir, general public के लिए नॉट टैक्सेबल, लेकिन प्रीमियम पीपल के लिए होगा या प्रीमियम सर्विस होगा तो टैक्सेबल हो जाएगा। आई बात समझ में? चलो लेट्स स्टार्ट विद, इतना याद रखने के बाद अगर ये सॉल्व करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। पहला क्या है, हेल्थ ट्रीटमेंट, अमाउंट कितना है, हेल्थ ट्रीटमेंट रिसिप्ट। तो मैंने क्या कहा, मेडिकल हो, हॉस्पिटल हो, कोई भी डिस्पेंसरी हो, कोई भी सर्विस नॉट टैक्सेबल है, तो 18 लाख का अमाउंट कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। फिर देखो receipt against transportation of patient, patient है बेचारा, बीमार है, उसको ट्रांसपोर्टेशन कर रहा है, एम्बुलेंस का सर्विस, अरे नॉट टैक्सेबल, बेचारा बीमार है, उससे भी आप जीएसटी लोगे नहीं, गलत बात हो गई, तो नॉट टैक्सेबल हो गया। फिर diagnostic, diagnostic centre, diagnostic centre है आपका, डिस्पेंसरी है, छोटा सा बना के रखा है आपने जिसमें आप पूरा सर्विस दे रहे हो, not taxable, it is for general public. अब जनरल पब्लिक का ये मतलब नहीं है कि अगर अंबानी उसमें आके सर्विस लेता है तो उसको टैक्स मारो, नो, नॉट टैक्सेबल। लेकिन वो सर्विस ही अलग ले रहा है, प्रीमियम सर्विस, तो उसके ऊपर जीएसटी आएगा। वो देखते देखो आगे समझ में आएगा आपको। नेक्स्ट क्या दिया है, cosmetic surgery of patient met with the acid accident. अब कॉस्मेटिक सर्जरी कराया, ये भी मेडिकल से रिलेटेड है, हॉस्पिटल से रिलेटेड है, पेशेंट से नॉट टैक्सेबल क्योंकि किसी ने उसके ऊपर एसिड फेंका, बहुत बुरी बात है, एसिड फेंका तो उसका सर्जरी कराया, नॉट टैक्सेबल तो ज़ीरो आ जाएगा।
ठीक है, लेकिन एक और सर्जरी है देखो, cosmetic surgery to improve look, अपने लुक को इम्प्रूव करने के लिए किया, ये टैक्सेबल हो जाएगा। बोलेंगे सर क्यों? अरे भाई उसके ऊपर एसिड फेंका था तो वो उसकी मेडिकल इमरजेंसी थी, मेडिकल इमरजेंसी है तो उस पर GST नहीं आएगा। लेकिन आप पहले से अच्छे दिख रहे हो और अच्छा दिखना चाह रहे हो तो क्यों, इसकी क्या ज़रूरत है? तो ये प्रीमियम हो गया ना, कौन ऐसा करना चाहेगा? तो जिसके पास ज़्यादा पैसा है तो GST उसके ऊपर लग जाएगा। जैसे माइकल जैक्सन का न-, न-, याद रखना, माइकल जैक्सन पहले ब्लैक था, लेकिन उसने अपना सर्जरी करा के उसका अपने आप को वाइट बना लिया था। अगर आप चाहिए तो नेट पे सर्च कर सकते हो। तो वो चीज़ प्रीमियम लोगों के लिए प्रीमियम सर्विस है तो टैक्सेबल है। लेकिन जो बंदा एक्सीडेंट में आ गया, एसिड फेंका गया, तो उसके ऊपर मैं कॉस्मेटिक सर्जरी करनी पड़ेगी क्योंकि उसकी बॉडी की एटोनॉमी को मेंटेन करने के लिए, तो वो नॉट टैक्सेबल होगा। लेकिन ये इम्प्रूव लुक गुड्स, आपने हेयर ट्रांसप्लांट करा दिया, ये सब के ऊपर GST आएगा। हेयर ट्रांसप्लांट, हेयर ट्रांसप्लांट पे भी GST आता है। क्यों? आप टकले हो गए, ठीक है ना, जो नेचुरल है नेचुरल रहने दो ना, आप ट्रांसप्लांट करा रहे हो मतलब अपने आप को हीरो बना रहे हो, तो प्रीमियम हो गया ना, तो टैक्सेबल हो जाएगा। आई बात समझ में? फिर देखो, Surgery charges receive for operation of patient met with the accident, yes normal है, सर्जरी किया क्योंकि एक्सीडेंट हो गया, नॉर्मल पब्लिक एक भाई हो जाती है, इट इज़ नॉट टैक्सेबल। तो याद रखना है कि जिसके ऊपर प्रीमियम आ गया और जो नॉर्मल लोगों के लिए नहीं है और जो नॉर्मल सर्विस नहीं है उसके ऊपर GST आएगा। और अच्छे से समझना है तो इसका अलग से 10 से 15 मिनट का वीडियो मैंने बना के डाला है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाके आप इसको और अच्छे से समझ सकते हैं। लेकिन मैंने ट्राई किया है कि इसको पूरा रिवाइज़ कर सकूँ, तो जितना मुझे समझ में आया, जितना इस क्वेश्चन में था उस हिसाब से मैंने आपको एक्सप्लेनेशन दे दिया है। अब इसमें क्या करना है, आपको टैक्सेबल सप्लाई करनी है, तो इसका टोटल करना है, तो टोटल कर लेंगे तो टोटल कितना आएगा, वैल्यू ऑफ टैक्सेबल सप्लाई आ गया पहला आंसर आपका 25,000, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, जो टैक्सेबल है ना वो ही लिखते हैं और बाकी नॉट टैक्सेबल को नहीं लिखते। अरे तो टैक्सेबल लिखा तो एक ही मार्क मिलेगा 25 लाख, बाकी जीरो जीरो है तो भी लिखो उसको। इसलिए क्वेश्चन जो भी आएगा ना उसको पूरा कॉपी करने का, एक भी चीज़ नहीं छोड़ना है। आ रही है बात समझ में? नहीं अमाउंट और जीरो लिखो, डैश मारो, नील लिखो, चलेगा, लेकिन लिखना है। तो ये हो गया। अब इसके ऊपर आपको क्या करना है, GST Payable निकालना है। GST कितना है रेट, 18% है। अब 18% निकालना है कि नाइन नाइन करके निकालना है, तो याद रखना ये वेलनेस सेंटर है, यहाँ पे लोग आएंगे, ये तो कहीं बाहर नहीं जा सकता क्योंकि इसका फिक्स लोकेशन होगा, तो ये जो भी सर्विस देगा तो आसपास के लोगों को ही देगा, राइट, बराबर है कि नहीं। तो इसके अंदर जो GST आएगा वो 18 की बजाय नाइन नाइन परसेंट सी जी एस टी और एस जी एस टी आएगा। तो इसके नीचे आप लिखोगे सी जी एस टी 9% और एस जी एस टी 9%। और मोस्टली केसेस में क्या होगा, अगर ऐसा आएगा ना 18% निकालो, 99% ना, 1% हो सकता है ट्रिकी दिया हो, 99% अगर ऐसा आया तो आपको सी और एस निकाल के छोड़ देना।
आई बात समझ में? तो 18 का नाइन नाइन परसेंट निकालेंगे तो 25 लाख का 9% कितना आएगा, 2,25,000, ठीक है। फिर ये भी 2,25,000 आ जाएगा और इसका टोटल कर लेने का, टोटल किसका करने का, इन दोनों का करने का, मतलब 4.5 लाख का GST Payable आएगा। हो गया 8 मार्क, ये 6 मार्क इसके ऊपर और 2 मार्क इसके ऊपर। आ रही है बात समझ में, यस और नो? हाँ, मतलब 6 मार्क इसके ऊपर मिलेगा, हाफ मार्क टोटल पे मिलेगा, हाफ मार्क इस पे, हाफ मार्क इस पे, हाफ मार्क इस पे, जब जाके आपका 8 मार्क होगा। समझ में आया, यस और नो? तो इस तरीके से हम लोग ने lecture series start किया है कि हर एक Question को हम लोग अच्छे से सॉल्व कर सके, जो December 2020 में आया, 19 में आया, 18 में आया। तो इस तरीके से हम लोग एक एक Question में और विद रिवीजन के साथ हम लोग ये सॉल्व कर रहे हैं। तो आप इसको गो थ्रू करो, कुछ डाउट आता है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, जिसको हम अगले वीडियो में इनकॉर्पोरेट कर सके। तो जस्ट गो थ्रू इट, कुछ डाउट आएगा please comment and please like and subscribe for more videos. Thank you.